Hey guys, thank you so much for joining in. Guys, Google Ads playlist के इस पर्टिकुलर video से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं YouTube Ads के बारे में। अगर आप YouTube Ads को सीखना चाहते हैं या YouTube पे ऐड कैसे रन कर सकते हैं, उसकी हेल्प से लीड जनरेट कर सकते हैं, रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं, रीमार्केटिंग कर सकते हैं, अगर ये सारी चीजें सीखना आपका ऑब्जेक्टिव है तो इस video और आने वाली चार से पांच वीडियोस को जरूर देखिएगा, because इसमें हर टाइप का YouTube Ad हमने डिटेल में समझाया हुआ है और इसके बाद आपको किसी और video को देखने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए। तो देखिए, YouTube Ads जरूरी क्यों है आज की डेट में? YouTube पे बात करें तो YouTube क्या है, एक video शेयरिंग प्लेटफॉर्म है और ये वर्ल्ड का सेकंड लार्जेस्ट सर्च इंजन बन चुका है आज की डेट में। यानी गूगल के बाद अगर कोई अपनी प्रॉब्लम, अपनी क्वेरी, अपने प्रोडक्ट इंफॉर्मेशन कुछ भी सर्च करता है तो वो YouTube के ऊपर सर्च करता है और वहां पर उसे मिलता है एक video कंटेंट। और video कंटेंट आज की डेट में सबसे ज्यादा इफेक्टिव वे है आपकी ऑडियंस से कम्युनिकेट करने के लिए, क्योंकि सबसे ज्यादा टाइम जो है ऑडियंस वो स्पेंड कर रही है यूट्यूब की वेबसाइट पर या यूट्यूब की मोबाइल एप्लीकेशन पर। तो ऐसे में अगर कोई video है और video चैनल है, उसके ऊपर आप अपना ऐड दिखाते हैं जहां पर यूजर का अटेंशन है और जहां पर यूजर अपना टाइम कंज्यूम कर रहा है, तो वहां पर आपका ऐड दिखाना इज अ राइट स्ट्रैटेजी। और क्योंकि आपको यूट्यूब पर ऐड दिखाना है, video के बीच में ऐड दिखाना है, पहले पे ऐड दिखाना है, तो आपको YouTube in terms of video ad और in terms of display ad दोनों ही ऑप्शन प्रोवाइड करता है कि आप अपना ऐड एज अ video दिखा सकते हैं या एज अ इमेज भी यूट्यूब पर दिखा सकते हैं, और दोनों ही केस में हमें बहुत फायदा मिलने वाला है इन दोनों ही तरीकों से। पर यूट्यूब पे एड्स रन करने से पहले एक चीज समझनी जरूरी है कि कितने टाइप के एडवर्टीजमेंट्स होते हैं, कितने टाइप के एड फॉर्मेट होते हैं और हमारे लिए किस सिनेरियो में कौन सा एड टाइप या कौन सा एड फॉर्मेट सही है, सो that हमारा जो भी मैक्स बजट है उसका हम लोग मैक्सिमम आउटकम निकाल पाए। तो देखिए, इसके लिए मेरी स्क्रीन पर मैं आपको सबसे पहले दिखाता हूं कि कितने टाइप के जो एड्स हैं या एड फॉर्मेट्स हैं यूट्यूब पर वो अवेलेबल हैं। अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको सिक्स टू सेवन टाइप्स के फॉर्मेट दिखेंगे, अलग-अलग नाम है सबका, मीनिंग भी बताऊंगा कौन कहाँ कैसे दिखता है। डेली लाइफ में अगर आप यूट्यूब पर वीडियोस देखते हैं तो आपको कहाँ पर कौन सा ऐड देखने को मिलता है और उस ऐड का क्या फॉर्मेट है। तो देखिए, यहाँ पर अगर सिर्फ एक बार नाम स्पेल आउट करें तो skippable in stream ad, non skippable in stream ads, in video ads, bumper ad, masthead ads, YouTube shorts ad and outstream ads and accompanying content. ये सारे टाइप होते हैं यूट्यूब पर ऐड दिखाने के, ये सारे फॉर्मेट है। अब वन बाय वन बात करते हैं कि कौन सी चीज कहां पर दिखती है। अगर आप इस पूरे गूगल डॉक्यूमेंट को देखेंगे, ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है, तो इसमें गूगल ने सबसे ब्यूटीफुली, सबसे अच्छे तरीके से बताया हुआ है कि यहाँ पर कौन सा फॉर्मेट आपके किस पर्पस के लिए है। अगर आप देखेंगे यहाँ पर देखिए selling point, where it serve, max video length, सब कुछ दिया हुआ है। मैं आपको इसको नटशेल में और शॉर्ट करके समझाता हूं, कोशिश करता हूं समझाने की कि आपको इजीली समझ में आ जाए। सबसे पहले बात करते हैं Skippable In-Stream Ads.
Skippable in stream ad. YouTube पर जब भी आप कोई video देखते हैं, जैसे मान लीजिए आपने ये video देखी, अब आप चाहते हैं कि इस video को जो भी लोग देख रहे हैं तो इस video के प्ले होने के दौरान या तो स्टार्टिंग में, बीच में, एंड में, यानी ये video जब प्ले हो रही है इन स्ट्रीम प्ले होते टाइम इस video पर मेरा एड दिखाई दे तो उसको हम बोलते हैं इन स्ट्रीम एड। और अगर उस एड को यूजर स्किप कर पाए कुछ सेकंड के बाद, let's say 3 second, 4 second, 5 second के बाद, तो उसको बोलते हैं स्किपेबल इन स्ट्रीम एड। ये सबसे कॉमन एड है जो हर video पे ऑलमोस्ट आपको देखने को मिलते हैं अगर वो चैनल मोनेटाइज है। और आजकल you know YouTube की पॉलिसी आ गई है, चाहे चैनल मोनेटाइज हो नहीं हो, फिर भी यूट्यूब उस video पे एड दिखाएगा। तो ऐसे केस में क्या होगा कि जैसे ही video स्टार्ट होती है, बीच में होती है, तो आप देखते हैं कई बार कि यूट्यूब video पर 4 या 5 सेकंड चलने के बाद, यहाँ पर अगर आप देखेंगे यूट्यूब ने इसकी एक जीआईएफ भी बनाई हुई है, तो आप यूजुअली देखते हैं कि कोई भी video स्टार्ट हुई, अगर उसके फर्स्ट 5 सेकंड आप देखेंगे अगर कोई एड है तो 5 सेकंड के बाद आपको इस तरह से एक स्किप एड का जो बटन है वो दिखाई देता है। अगर आपको इस तरह का बटन दिखाई देता है तो इसको बोलते हैं स्किपेबल इन स्ट्रीम एड, यानी video के चलने के बीच में जो एड आते हैं जिनको आप स्किप कर सकते हैं 3 सेकंड, 4 सेकंड, 5 सेकंड के बाद, उनको आप बोलते हैं स्किपेबल इन स्ट्रीम एड्स। और ये आपको ऑलमोस्ट सबसे ज्यादा टाइप आपको यही दिखाई देता है। सेकंड होता है एड फॉर्मेट में, वो है नॉन स्किपेबल। नाम से पता चल रहा है कि again non skippable in stream दिखेंगे अभी भी आपको video के बीच में, स्टार्टिंग में, एंड में, पर अब आप इनको स्किप नहीं कर सकते। अब आप इनको स्किप नहीं कर सकते। इसका मतलब है कि अगर ये चल रहे हैं, let's say अगर ये 15 सेकंड का एड है तो ये 15 सेकंड का एड पूरा देखना ही पड़ेगा, उसके बाद ही आपकी video जो है वो रिज्यूम होगी या फिर स्टार्ट होगी। एक दूसरा ऑप्शन है कि आप you know window को रिफ्रेश कर दें, बट अगर आप विंडो को रिफ्रेश भी करते हैं तो क्या पॉसिबिलिटी है कि दोबारा ऐड नहीं आएगा? अगर आएगा तो वो अगर नॉन स्किपेबल हुआ तो भी आपको 15 सेकंड तक वो देखना पड़ सकता है। तो इसको बोलते हैं non skippable in stream video ad. It means video के बीच में ऐसे ऐड जिनको आप स्किप नहीं कर सकते, आपको पूरा देखना ही पड़ता है। थर्ड है in feed video ads. In feed video ads का मतलब है कि जब आप यूट्यूब पर जाते हैं, मान लीजिए कि मैं यूट्यूब खोलता हूं और यूट्यूब खोल के मैं अगर कोई भी क्वेरी सर्च करता हूं, मान लीजिए जब आप इसको स्क्रॉल कर रहे हैं, जब आप इसको स्क्रॉल कर रहे हैं तो बीच-बीच में आपको ऐसी जगह हो सकती है जहां पर आपको ऐड दिखाई दे, जहां पर आपको you know ये जो फीड है आपकी, राइट, ये डेस्कटॉप फीड है, मोबाइल फीड है, दोनों ही जब आप यूट्यूब स्क्रॉल कर रहे हैं, होम पेज स्क्रॉल कर रहे हैं, तब आपको बीच-बीच में अगर ऐड दिखाई देते हैं, video ऐड दिखाई देते हैं, उनको बोलते हैं इन फीड एड। और इन फीड एड दिखते कैसे हैं? वो कुछ इस तरह से दिखते हैं, जहां पर आप अगर यहाँ पर इसको इमेज को हम लोग ओपन करते हैं तो आप देखेंगे कि यहाँ पर आपको इन फीड एड कैसे दिखते हैं। जब आपने कुछ सर्च किया तो आपको यहाँ पर ऐड दिखते हैं। Let's suppose मैंने यहाँ सर्च किया एमबीए कोर्स, ऐसा मैंने कुछ सर्च किया, तो जैसे ही मैं सर्च करूंगा आप तो आप देखेंगे यहाँ पर ऐड आना शुरू हो गए। और ये जो ऐड है इनको हम बोलते हैं इन फीड एड। तो जैसे जैसे आप अपनी फीड्स में नीचे जाते जाएंगे इस टाइप के आपको देखिए यहाँ पर स्पॉन्सर्ड, स्पॉन्सर्ड, इस तरह के जो एडवर्टीजमेंट्स हैं वो दिखने लग जाएंगे। यहाँ पर देखिए स्पॉन्सर्ड, तो यहाँ पर आपको बैनर एडवर्टीजमेंट यानी डिस्प्ले एड भी दिख सकते हैं और video Ads भी दिख सकते हैं, जहां पर वो दिखेगा आपको नॉर्मल video पर उसके नीचे लिखा होगा एड या फिर स्पॉन्सर्ड। इनको बोलते हैं इन फीड Ad in feed video ad. अगर वीडियो है तो इन फीड वीडियो एड बोलेंगे और अगर डिस्प्ले है तो इन फीड डिस्प्ले एड बोलेंगे, बट वो फीड के अंदर आएंगे, चाहे आपका मोबाइल है, टैबलेट है या फिर डेस्कटॉप है, तीनों की केस में ये आपकी फीड के बीच में आ सकते हैं। स्किपेबल और नॉन स्किपेबल में क्या होता है कि कोई भी वीडियो आप देखने जाएं तो पहले आपको ऐड दिखता ही दिखता है in most of the cases, but ये ऐड आपको तभी दिखेगा जब आप इस पर क्लिक करेंगे और इसको प्ले करने का ट्राई करेंगे या फिर क्लिक करके उसकी वेबसाइट पर जाएंगे। अदरवाइज आप जस्ट स्क्रॉल कर देंगे तो ये ऐड स्किप हो जाएगा, इस ऐड को आपको देखने की जरूरत नहीं है। तो ये होता है इन फीड एडवर्टीजमेंट। सबसे पहले बात करें Bumper Ads, तो Bumper Ads होता क्या है? बम्पर एड भी एक तरह का वीडियो एड ही होता है, लेकिन इसकी लेंथ फिक्स होती है, वो है अप टू सिक्स सेकेंड। छह सेकंड या छह सेकंड से कम के जो एडवर्टीजमेंट्स होते हैं उनको बोलते हैं बम्पर एड। अब ये एड दिखते कहाँ पे? ये अगेन आपकी इन स्ट्रीम एड यानी वीडियो के बीच में, स्टार्टिंग में, एंड में, वीडियो जब प्ले होती है आपकी यूट्यूब पर तब ये दिखाई देते हैं और ये नॉन स्किपेबल एड होते हैं। जी हाँ, छह सेकंड का जो एड है वो नॉन स्किपेबल होगा, आप उसको स्किप नहीं कर सकते। तो आपने जनरली देखा होगा कि जब भी आप वीडियो प्ले करते हैं तो आपको कई बार ऐसे ऐड दिखते हैं जो बहुत छोटे होते हैं, तीन सेकंड, चार सेकंड, पांच सेकंड या छह सेकंड के, लेकिन आप उनको स्किप नहीं कर सकते। तो बीच में जस्ट वो एक छह सेकंड का ऐड आता है, वो ऑटोमेटिकली प्ले होता है और खत्म होने के बाद वापस आपकी वीडियो शुरू हो जाती है। तो इस तरह के छोटे छोटे नॉन स्किपेबल एड्स को हम बोलते हैं बम्पर एड। नॉन स्किपेबल और बम्पर में एक ही डिफरेंस है कि नॉन स्किपेबल की मैक्सिमम जो लेंथ है वो पंद्रह से तीस सेकंड है, लेकिन जो बम्पर एड है वो सिर्फ पांच से छह सेकंड यानी अप टू सिक्स सेकंड हो सकता है, उससे ज्यादा नहीं हो सकता। तो Bumper Ads दिखते कैसे हैं, ये देखिए, आपको अगर मेरी स्क्रीन पर देखेंगे तो छह सेकंड तक के ऐड जो है वो छोटे छोटे ऐड वो दिखते हैं, जिनको बोलते हैं बम्पर एड। और यहाँ पर कहां पर दिख सकते हैं, bumper ads of six second और shorter and play before, during and after one video. Viewers don't have the option to skip the ad, skip नहीं कर सकते और शुरुआत में, बीच में, एंड में कहीं पर भी ये छह सेकंड का ऐड दिख सकता है। नाउ जो नेक्स्ट फॉर्मेट है वो है मास्टर्ड एड्स। इसका मतलब है कि जब भी आप यूट्यूब पर जाते हैं, मान लीजिए आपने यूट्यूब खोला, राइट, और यूट्यूब पे चाहे आप डेस्कटॉप पे खोले, मोबाइल पे खोले, यूजुअली आप देखते हैं कि जो सबसे फर्स्ट पोजीशन होती है वहां पर एक ऐड होता है। मैक्सिमम टाइम आप देखेंगे अगर आपने कोई एड ब्लॉकर नहीं लगा रखा है तो यहाँ पर आपको ऐड जरूर दिखेगा। और ये ऐड क्या होता है, ये एड विदाउट ऑडियो प्ले होता है। ये ऐड जैसे ही आप इस पे, जैसे मैंने अभी हवर कर्सर हटा रखा है तो ये नहीं चलेगा, जैसे मैं इस पे कर्सर चलाऊंगा तो यहाँ पर चलने लग जाएगा और किसी किसी केस में ऑटोमेटिकली भी चलने लग जाता है। तो जैसे अगर मैं एक बार इसको रिफ्रेश करूं वेबसाइट को तो देखिए यहाँ पर ये ऐड, ये परफेक्ट एग्जांपल है मास्टर्ड एड्स का। इस मीन्स यहाँ पर अगर आप देखेंगे ये म्यूट है पर ये ऑटोमेटिकली चलने लग गया। ये किसी वीडियो के बीच में नहीं है, किसी वीडियो के ऊपर नहीं है, किसी चैनल के ऊपर नहीं है, ये डायरेक्टली आपकी यूट्यूब फीड पे, यूट्यूब होम पेज जिसको आप बोलते हैं, वहां पर सबसे ऊपर दिखाई देता है। चाहे आप टैबलेट खोलें, मोबाइल खोलें, डेस्कटॉप खोलें, ये आपको ऐड दिख जाते हैं और इस ऐड को बोलते हैं मास्टर्ड एड्स, राइट। तो ये जो है फॉर्मेट है वो म्यूट पे चलता है और ऑटोमेटिकली प्ले होना शुरू हो जाता है।
नेक्स्ट हमारा जो फॉर्मेट है वो है यूट्यूब शॉर्ट्स एड। आजकल शॉर्ट्स का जमाना है, तो जब भी आप शॉर्ट्स देखते हैं, मान लीजिए कि मैं यहाँ पर कोई शॉर्ट्स ओपन करता हूं, तो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर अगर मैंने कोई शॉर्ट्स ओपन किया,
Is online MBA.
तो यहाँ पर मैंने शॉर्ट्स ओपन किया, अगर अब मैं मान लीजिए कि मैं शॉर्ट्स में स्क्रॉल कर रहा हूँ, तो स्क्रॉल करते करते बीच में एक एड मेरे को जरूर दिखेगा जहां पर लिखा होगा एडवर्टीजमेंट, जहां पर लिखा होगा एडवर्टीजमेंट, और वो मेरे को शॉर्ट्स के बीच में दिखेगा। तो वो किसी वीडियो के ऊपर नहीं दिख रहा है, वो मुझे शॉर्ट्स, दो शॉर्ट्स के बीच में दिख रहा है। अब जैसे यहाँ तो कोई एड अभी इस वक्त आ नहीं रहा है, पर इसको अगर रेफरेंस के थ्रू समझे तो यहाँ पर अगर इसका फॉर्मेट लेंगे यहाँ से, तो आप देखेंगे यहाँ पर भी एडवर्टीजमेंट मुझे दिख सकता है। तो इसके लिए मैं इसको करता हूँ ओपन, और आप देखेंगे यूट्यूब में कई बार आपको शॉर्ट्स में एडवर्टीजमेंट देखने को मिलता है, दो YouTube Ads के बीच में यहाँ पर आपको इस तरह से मिलता है। यानी ऊपर एक शॉर्ट्स गया, नीचे नेक्स्ट शॉर्ट आने के बीच में आपको ऐड दिख रहा है, तो अगेन ये किसी वीडियो के बीच में नहीं है, दो शॉर्ट्स के बीच में है, तो इसको बोलते हैं शॉर्ट्स एड फॉर्मेट यूट्यूब का। और लास्ट फॉर्मेट है हमारा outstream ads and accompanying content. इसका मतलब है कि ये किसी भी वीडियो के बीच में नहीं दिखेंगे, शॉर्ट्स के बीच में नहीं दिखेंगे, वीडियो के ऊपर नहीं दिखेंगे। ये आपके YouTube एंड YouTube के जितनी भी पार्टनर वेबसाइट्स हैं, Google display campaign, Google display network है, यूट्यूब डिस्प्ले नेटवर्क है, उसके ऊपर दिखेंगे। यानी मान लीजिए कि कोई आप एप्लीकेशन में गेम खेल रहे हैं, उस टाइम आपको वीडियो ऐड देख सकते हैं, आप किसी वेबसाइट पे गए उस टाइम आपको वीडियो ऐड देख सकते हैं। तो ये एड्स बेसिकली जरूरी नहीं कि सिर्फ यूट्यूब पर दिखेंगे, या आपको इसकी पार्टनर जितनी भी वेबसाइट है, जितनी भी प्लेटफॉर्म्स है, उस पर भी दिख सकते हैं। तो ये सारे फॉर्मेट होते हैं आपके YouTube Ads के, और इतने तरह के आप YouTube Ads चला सकते हैं। एंड I am sure कि जैसे जैसे मैंने आपको बताया है आप रिलेट कर पा रहे होंगे, क्योंकि डेली लाइफ में अगर आप यूट्यूब देखते हैं तो आपने मैक्सिमम टाइप के एड्स जरूर देखे होंगे। कुछ एक दो टाइप के ऐड हैं जो शायद आपने फ्रीक्वेंटली नहीं देखे होंगे, बट मैक्सिमम जो एड्स टाइप हैं वो आपने डेली यूज में जरूर देखे होंगे। तो गाइज यही सारी चीजें हम समझने वाले हैं आने वाली सारी वीडियोस में कि कैसे आप स्किपेबल इन स्ट्रीम ऐड बना सकते हैं, नॉन स्किपेबल बना सकते हैं, बम्पर ऐड बना सकते हैं, इन फीड ऐड बना सकते हैं, you know true view ad बना, जितने भी पॉसिबल ऑप्शन आज की डेट में Google Ads के अंदर अवेलेबल हैं वो कैसे काम करते हैं, कैसे उनको बनाना है, और आपको किस केस में कौन सा एड फॉर्मेट जो है वो काम आएगा, उसकी क्या बिडिंग स्ट्रैटेजी होगी और किस टाइप के बिजनेस के लिए या किस टाइप के बिजनेस ऑब्जेक्टिव के लिए वो एड्स का कैंपेन जो है वो सूटेबल होगा। तो गाइस आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो जाए, इसीलिए अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और सब्सक्राइब किया हुआ है तो बेल आइकन ऑन कर दो, सो दैट जैसे ही हम वीडियो डालें आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, thank you so much, have a nice day.